स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल the Candour news में। आप देख रहे हैं आज की खबर एपिसोड नंबर 14। उड़ीसा के संबलपुर विश्वविद्यालय से एक बड़ी और दर्दनाक खबर सामने आई है। बता दें कि विश्वविद्यालय के पूर्व कुलपति ध्रुव नाइक की चाकू से हत्या कर दी है। पूर्व कुलपति के भाई अर्जुन नायक ने मीडिया कर्मियों से बात करते हुए बताया है कि कुंवरमाल गांव का एक शराबी युवक उनके आवास पर आया और पूर्व वीसी से सौ रुपए मांगने लगा। उनके मना करने पर युवक ने उन्हें घर से निकाल दिया और हमला करा और धारदार हथियार से उनकी हत्या कर दी। वहीं दूसरी तरफ तीनों नए कृषि कानूनों को लेकर किसानों का विरोध अब तक जारी है। जल्द ही किसान संगठन अब अपने नए मिशन के लिए उत्तर प्रदेश की ओर रवाना होंगे। इस मिशन में किसान बंगाल की तर्ज पर पूरे यूपी में रैलियां करेंगे। साथ ही किसान भाजपा सरकार के खिलाफ माहौल तैयार करने की रणनीति भी बना रहे हैं। किसान संगठनों का कहना है कि हम किसी पार्टी के पक्ष पे प्रचार नहीं करेंगे। हालांकि उनका ये भी कहना है कि वे केंद्र सरकार की किसान विरोधी नीतियों को आम जन तक जरूर पहुंचाएं। बच्चों को कोरोना संक्रमण से बचाने के लिए कर्नाटका सरकार ने एक बड़ा कदम उठाया है। बता दें कि कर्नाटका सरकार एक माह का स्वास्थ्य जांच अभियान चला रही है, जिसमें 16 साल से कम उम्र के बच्चों की स्वास्थ्य जांच होगी। ये अभियान कोरोना वायरस संक्रमण की संभावित तीसरी लहर को निपटने के मद्देनजर रखते हुए चलाया जा रहा है। राज्य के स्वास्थ्य मंत्री बसवराज एम बोम्मई ने ये जानकारी दी है। दूसरी तरफ कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ऊपर एक बार फिर से निशाना साधा है। बता दें कि राहुल गांधी ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को कोविड 19 टीकों की किल्लत खत्म करनी चाहिए और इस महत्वपूर्ण मुद्दे से ध्यान भटकाने के लिए बहाने नहीं बनाने चाहिए। साथ ही उन्होंने कहा है कि प्रत्येक नागरिक के लिए टीका उपलब्ध होना चाहिए। क्या है आपकी राय इस वीडियो को लेकर, हमें कमेंट कर जरूर बताएं। वीडियो के पसंद आने पर इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। हमारे चैनल के साथ जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।